Thermodynamic system हमने बताया क्या होता है, ठीक है, क्या होता है, एक मैटर होता है, मैटर की क्वांटिटी को हम Thermodynamics system कहते हैं, उसको डिफाइन करते हैं। और Thermodynamics system के अलावा सराउंडिंग की बात की हमने, तो सराउंडिंग क्या है, यानी कि सिस्टम के चारों तरफ का जितना भी शेष एरिया है, यानी कि टोटल जो भी शेष बचा है उसे हम कहते हैं सराउंडिंग। सिस्टम और सराउंडिंग को जो सेपरेट रखता है वो बाउंड्री रखती है, ठीक है, बाउंड्री होती है। यहाँ पर हीट और मास दोनों वर्क करते हैं। अगर मास और हीट दोनों अगर ट्रांसफ़र हो रही हैं किसमें, सराउंडिंग में, यानी कि बाउंड्री को क्रॉस कर रहे हैं दोनों, तो उस प्रकार के सिस्टम को हम open system कहते हैं। जहाँ पर केवल हीट ट्रांसफ़र हो रही हो, मास ट्रांसफ़र नहीं हो रहा हो, फिक्स्ड हो, तो उसको हम closed system कहते हैं। और जहाँ पर दोनों के दोनों ट्रांसफ़र नहीं हो रहे हैं, दोनों के दोनों फिक्स्ड हैं, तो ऐसे सिस्टम को हम Isolated system कहते हैं। Hello friends, welcome to my channel Sanjay CRDM. Today I will teach you Thermodynamic system in physics. दोस्तों, आज की जो मेरी वीडियो है वो बहुत अच्छी वीडियो होने वाली है। आज की वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगी। ये क्लास अलेवेंथ और केमिस्ट्री फिजिक्स दोनों के लिए महत्वपूर्ण है, और बीएससी सेकेंड ईयर केमिस्ट्री और फिजिक्स वहाँ पर भी दोनों के लिए ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, ठीक है। तो ये वीडियो जो है मेरी आज की, हम क्रम से थर्मोडायनेमिक्स आज स्टार्ट कर रहे हैं। आज केवल Thermodynamics system की बात करेंगे हम, ठीक है, और उसके टाइप की बात करेंगे, और नेक्स्ट वीडियो में इसकी कुछ प्रॉपर्टी बताएंगे, और फिर Thermodynamics system में जो कोऑर्डिनेट होता है, यानी कि कोऑर्डिनेट सिस्टम क्या है, ये चीज़ बात करेंगे। यानी कि टोटल थर्मोडायनेमिक को हम स्टेप बाय स्टेप डिफाइन करते चले जाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो हमारी जो वीडियो है, इस वीडियो को बहुत ध्यानपूर्वक आप देखना है और आप इसको नोट करते चले जाएं, अपने नोट्स ज़रूर बना लें, क्योंकि नोट्स से आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आज हम बात कर रहे हैं Thermodynamics system की। तो थर्मोडायनेमिक्स यानी कि थर्मोडायनेमिक क्या चीज़ है ये थर्मोडायनेमिक। देखो दोस्तों, अगर थर्मोडायनेमिक को इसके नाम से ही अगर हम देखें तो नाम में क्या है, थर्मो प्लस डायनामिक, यानी कि थर्मो का मतलब होता है हीट, हीट मतलब ऊष्मा, और डायनामिक का मतलब होता है गति, मतलब गति करने वाली ऊष्मा। तो जहाँ पर ऊष्मा क्या कर रही हो, गति कर रही हो, यानी कि फ्लो हो रही हो, तो उसको हम थर्मोडायनेमिक कहते हैं। क्या कहते हैं उसको हम, थर्मोडायनेमिक। ये तो दोस्तों बात है यहाँ पर इसके नाम से जानने वाली कि नाम से क्या पता हमें चल रहा है, लेकिन अगर हम इसमें देखें कि इसमें होता क्या है एक्चुअल में, इसमें जो होता है, बात करते हैं इसमें हीट की और वर्क की, ठीक है, हीट और वर्क। दोस्तों हीट और वर्क दोनों को हम इस थर्मोडायनेमिक में डिफाइन करते हैं। कहने का मतलब है कि हीट और वर्क को डिफाइन करने, यानी कि इनके बारे में जो अध्ययन करते हैं हम, उसको ही हम थर्मोडायनेमिक कहते हैं। पूरे थर्मोडायनेमिक में हीट और वर्क की ही बात आएगी आपकी, हीट और वर्क से ही रिलेटिव सब चीज़ें हम इसके अंदर पढ़ने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। तो अब स्टार्ट करते हैं Thermodynamics system. तो सिस्टम की अगर हम बात करें, Thermodynamics system, सिस्टम होता क्या है, किसे हम सिस्टम करें, Thermodynamics system है क्या। Thermodynamics system एक छोटा सा पदार्थ है। कैसा? एक छोटा सा पदार्थ। कैसे?
कि माना इस पूरे यूनिवर्स में एक छोटा सा जो पदार्थ होता है उसे हम Thermodynamics system कहते हैं, यानी कि सिस्टम कहते हैं। जैसे अगर हम थर्मोडायनेमिक को यहाँ से हटा दें, केवल सिस्टम की बात करें तो सिस्टम भी एक सब्सटेंस ही है, यानी कि मैटर ही है। जैसे मेरी बॉडी है, ये एक सिस्टम है, ठीक है, ये मार्कर है, ये एक सिस्टम है। जैसे इस रूम के अंदर जहाँ पर मैं ये रूम में जो ये मार्कर है, मार्कर की जो पोजीशन है ये सब्सटेंस यानी कि मैटर है, ठीक है, ये सिस्टम है। इसके सराउंडिंग जो चारों तरफ इसका जो एरिया है उसे हम सराउंडिंग कहते हैं, मतलब परिवेश कहते हैं। क्या कहते हैं उसको हम? परिवेश। इसके चारों तरफ को, यानी कि इसको छोड़कर बाकी जो रूम है टोटल, ये सराउंडिंग है इसका, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं सराउंडिंग और मैटर की। सराउंडिंग और मैटर के को जो सेपरेट करता है वो करता है बाउंड्री। इसकी जो लेयर है ऊपर वाली, ये, ये इसकी बाउंड्री है, ठीक है। जो भी अगर हीट इस बाउंड्री को क्रॉस कर जाए, ठीक है, और मास भी अगर इसको क्रॉस कर जाए तो वो सिस्टम चेंज हो जाता है। क्या हो जाता है? सिस्टम चेंज हो जाता है। कहीं पर आपने देखा होगा कि केवल हीट इस बाउंड्री को क्रॉस कर पाती है, कहीं पर हीट और मास दोनों क्रॉस कर जाते हैं, और कहीं पर कोई सा भी क्रॉस नहीं करता, ना तो हीट क्रॉस करती है और ना ही इसका मास क्रॉस करता है, ठीक है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के सिस्टम हैं, लेकिन सिस्टम हम जो कह रहे हैं एक बॉडी को कह रहे हैं, एक बॉडी का मतलब एक सब्सटेंस को कह रहे हैं हम, ठीक है, ये एक सिस्टम है। इसके अराउंड यानी कि जो भी इसके चारों तरफ का शेष एरिया है उसको हम सराउंडिंग की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर किसकी बात की हमने? यहाँ पर हमने बात की सिस्टम की और प्लस सराउंडिंग की, सराउंडिंग, ठीक है दोस्तों। सिस्टम और सराउंडिंग दोनों मिलकर बनाते हैं यूनिवर्स। दोनों किसको बनाते हैं? यूनिवर्स को बनाते हैं। और सिस्टम और सराउंडिंग को जो एक दूसरे को सेपरेट रखता है, यानी कि दूसरे को जो सेपरेट करता है उसे कहते हैं हम बाउंड्री, ठीक है। जैसे हम सिस्टम की डेफिनेशन की बात करते हैं तो डेफिनेशन क्या है? A thermodynamic system is defined as a quantity of matter, as a quantity of matter और a region in space upon which attention is concentrated in the analysis of a problem. Everything external to the system is called surrounding. यानी कि जो मैटर है उसकी जो मैटर की क्वांटिटी है उस क्वांटिटी को हम जो डिफाइन करते हैं या स्पेस में किसी छोटे से क्षेत्र को, उसके छोटे से एरिया को हम डिफाइन करते हैं, उसे ही हम क्या करते हैं? Thermodynamics system कहते हैं, यानी कि Thermodynamics system, ठीक है, उसको डिफाइन करना ही Thermodynamics system है।
और everything external to the system, यानी कि सिस्टम से अलग जो शेष चारों तरफ का जितना भी एरिया, मैंने जो बात की थी आपकी अभी रूम की, इस मार्कर को छोड़कर बाकी सब कुछ जो इसके चारों तरफ का है एरिया, उसे हम कहते हैं सराउंडिंग। ठीक है, क्या कहते हैं उसको हम? सराउंडिंग कहते हैं। The system is separated from the surrounding by the system boundary, by the system boundary. कहने का मतलब है कि सिस्टम से जो सराउंडिंग को सेपरेट रखता है या सराउंडिंग से सिस्टम को सेपरेट करता है, वो क्या है? बाउंड्री है। ठीक है, वो एक बाउंड्री है। जैसे ये मार्कर है, इस मार्कर की जो लेयर है ये बाउंड्री है। ठीक है, ये किसको सेपरेट रख रहा है? इस सब्सटेंस को, यानी कि मार्कर को और सराउंडिंग को, एक दूसरे को ये सेपरेट रखता है। <clears throat> The system and surrounding together it comprises the universe. मतलब कहने का ये है, कंप्राइजेस करते हैं वो क्या है? यूनिवर्स कहलाता है। मतलब सिस्टम प्लस सराउंडिंग दोनों मिलकर यूनिवर्स बनाते हैं। किसको बनाते हैं? यूनिवर्स को। दोस्तों जो सिस्टम होता है, सिस्टम थ्री टाइप का होता है। कितने टाइप का होता है सिस्टम? थ्री टाइप का। कौन कौन सा? Open system, close system and isolated system. ये थ्री टाइप के जो हैं सिस्टम होते हैं। बात करते हैं फर्स्ट सिस्टम की। फर्स्ट सिस्टम क्या? Open system. ये क्या होता है? An open system is defined as in which the mass and heat energy can be transferred to it surrounding, to its surrounding. मतलब क्या है कहने का कि दोस्तों <clears throat> open system क्या है? Open system में यदि कोई ऐसा सिस्टम हो जिसमें मास भी ट्रांसफ़र हो, मतलब द्रव्यमान भी ट्रांसफ़र हो और उसके साथ साथ उष्मा भी ट्रांसफ़र हो, यानी कि दोनों चीज़ें, उष्मा और उसका द्रव्यमान दोनों के दोनों अगर ट्रांसफ़र हो रहे हैं कि इसमें सराउंडिंग में, यानी कि बाउंड्री को क्रॉस कर रहे हैं दोनों, तो ऐसे सिस्टम को हम क्या कहते हैं? Open system कहते हैं। जैसे माना कोई हमने कोई बर्तन ले लिया, ठीक है, यानी कि कोई वेसल ले लिया, उसको हम किसी भी प्रोसेस द्वारा, चाहे उसको हीट द्वारा या किसी भी प्रोसेस द्वारा, ठीक है, बर्नर द्वारा या किसी भी प्रोसेस द्वारा हम उसको अगर हीट कर रहे हैं, उसके अंदर क्या है, वाटर अगर भरा हुआ है, यानी कि कोई जल पानी इसके अंदर भर दें हम, वाटर भर दें और उसको हीट करें, तो 100 डिग्री सेल्सियस के ऊपर ये वाटर उबलने लगता है, ठीक है, नहीं बॉइलिंग होने लगता है। तो जब ये बॉइलिंग होगा, अब देखो पहले बॉइलिंग से अगर हम पहले बात करें तो water है, वाटर को और इस जो इसके ऊपर का जितना एरिया यानी कि जो वायु है, एयर है, उस एयर को और वाटर को एक बीच में जो लेयर है इसकी बनी हुई वो सेपरेट करना है, वो इसकी बाउंड्री है।
Way. This process goes on and whole water becomes hot.
क्या है वो? इसकी बाउंड्री, ठीक है। ये वाटर है, ऊपर एयर है, इन दोनों के बीच में एक बाउंड्री है, ठीक, दोनों दोनों को सेपरेट रखा है। अब जैसे ही हम इसको बॉइलिंग करते हैं तो बॉइलिंग करके दोस्तों ये बाष्प इसमें जो है वाष्प बन जाती है, तो यानी कि भाप, जिसे हम कहते हैं भाप, वेपर बन जाता है। वो वेपर बनकर जो वाटर है वो वेपर बनकर ऊपर की ओर एयर में उड़ने लगता है, यानी कि एयर में जाने लगता है। कहने का मतलब है कि जो यहाँ पर मैटर है, यानी कि जो सिस्टम है, उस सिस्टम
Know that addition of heat causes increase.
In movement of particles thus these particles move randomly and a relatively empty space is formed.
बॉइलिंग होने के बाद भाप के रूप में बाउंड्री को क्रॉस करता है और बाउंड्री को क्रॉस करके कहाँ चला जाता है, सराउंडिंग में चला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर उस वाष्प के साथ साथ देखो मास भी जा रहा है और हीट भी जा रही है, दोनों के दोनों जाते हैं, दोनों के दोनों बाउंड्री को क्रॉस कर जाते हैं।
To fill this space, particles as it is directly in contact. Due to convection, all the water particles receive heat.
मतलब कहने का ये कि द्रव्यमान और उष्मा दोनों के दोनों वाष्प के रूप में बाउंड्री को क्रॉस करके कहाँ चले जाते हैं, सराउंडिंग में चले जाते हैं।
If you bring your hand very close to side.
कुछ ये जो बीच में यानी कि जो बर्तन है हमारा, ये बर्तन की वॉल भी कैसी है, कंडेंसन है, मतलब कि इसमें भी हीट का चालन होता है, तो कुछ हीट इसके द्वारा भी बाहर चली जाती है, ट्रांसफर हो जाती है, ठीक है। तो इसे हम open system कहते हैं। क्या कहते हैं इसी को हम, open system. बात करते हैं सेकंड नंबर closed system की। तो closed system क्या है दोस्तों, ठीक है। Close system, a close system is defined as in which the mass is fixed, no mass can cross the boundary of the system and heat energy can be transferred to its surrounding. मतलब कहने का यह है कि यदि कोई ऐसा सिस्टम जिसमें मास, जिसमें मास क्या हो, फिक्स्ड हो, मास क्या हो, फिक्स्ड हो, ठीक है, और हीट ट्रांसफर हो रही हो, मास तो फिक्स हो और हीट क्या हो रही हो, ट्रांसफर हो रही हो, यानी कि बाउंड्री को क्रॉस करके सराउंडिंग में जा रही हो, ठीक है। तो इस प्रकार के सिस्टम को हम closed system कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम, closed system कहते हैं। दोस्तों इसका जो एग्जाम्पल है हम देख सकते हैं, जो पिस्टन होती है, ठीक है, पिस्टन और सिलेंडर, अगर हम कोई सिलेंडर ले लें, ये सिलेंडर है इस प्रकार का, और इस सिलेंडर में हम कोई पिस्टन लगा दें, ये पिस्टन है, ये क्या है, पिस्टन, और ये क्या है, सिलेंडर। इस सिलेंडर के अंदर क्या भरी हुई है, गैस भरी हुई है। तो गैस पे जब हम प्रेशर लगाएंगे, ऊपर से दाब लगाएंगे, तो ये पिस्टन इस पर वर्क करेगी, यानी कि हमें कुछ ना कुछ वर्क करना पड़ेगा। जो इसकी हीट है, यानी कि जो हीट है वो किस में चेंज होगी, वर्क में बदल जाएगी। ये पिस्टन पर वर्क करेगा, यानी कि जो इसके अंदर गैस है वो भी उस पर फोर्स लगाएगी, नीचे से दाब लगाएगी, प्रेशर लगाएगी। तो ये पिस्टन को जैसे ही हम ऊपर से छोड़ेंगे तो ये ऊपर की ओर वर्क करने लगेगी, ठीक है। पिस्टन कहाँ जाएगी, ऊपर की ओर जाएगी। तो जो पिस्टन चल रही है ऊपर की ओर, उसमें क्या हो रहा है, वर्क हो रहा है। हम दबाएंगे तो हमें वर्क करना पड़ेगा। अब नीचे से जब हम उसको छोड़ देंगे ऊपर से, यानी कि उस पर से हम बाहर अगर हमने हटा दिया ऊपर से, तो अंदर जो गैस है वो उस पर प्रेशर लगाएगी, तो वो प्रेशर जो लगाएगी वो पिस्टन ऊपर की ओर चलने लगेगी, यानी कि पिस्टन क्या कर रही है, वर्क करने लगेगी। तो यहाँ पर जो हीट है वो हीट वर्क में चेंज हो रही है। किस में हो रही है हीट, वर्क के रूप में चेंज हो रही है। तो यहाँ पर जो केवल और केवल ट्रांसफर हो रही है हीट, और मास उसका एज इट इज रहेगा, यानी कि मास जो है वो फिक्स्ड रहेगा। केवल क्या ट्रांसफर होगी यहाँ पर, हीट ट्रांसफर होगी ऐसी सिचुएशन में, ऐसे सिस्टम में। तो इस प्रकार के सिस्टम को हम closed system कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम, closed system कहते हैं। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं नंबर तीन, Isolated system की। तो Isolatic system क्या है कि an isolated system is defined as in which the mass of fixed and as well heat energy cannot be transferred to its surrounding। मतलब कहने का है कि दोस्तों यदि ऐसा सिस्टम, यानी कोई ऐसा सिस्टम जिसमें हीट और मास दोनों के दोनों ट्रांसफर नहीं हो रहे हों, यानी कि किसकी बात कर रहे हैं हम, हीट की और मास की, ठीक है, या ना तो मास ट्रांसफ़र हो रहा हो और ना ही हीट ट्रांसफ़र हो रही हो। जहाँ पर ना तो मास ट्रांसफ़र हो रहा है और ना ही हीट ट्रांसफ़र हो रही है, इस प्रकार के सिस्टम को हम Isolatic system कहते हैं। आइसोलेटेड हिंदी में कहते हैं विलगित निकाय, ठीक है नहीं। तो अब ये होता क्या है, इसका एग्जाम्पल अगर हम देखें तो जैसे थर्मस, जो थर्मस फ्लास्क होता है उसके अंदर हम वाटर को ठंडा रखें तो वो ठंडा रहता है काफ़ी समय तक, ठीक है, ठंडा रहता है। और यदि उसके अंदर हम गर्म पानी रखें तो गर्म रहता है, यदि हम चाय को गर्म रखेंगे उसके अंदर तो चाय गर्म रहती है। तो इस प्रकार का जो सिस्टम होता है उसे हम Isolatic system कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम? Isolatic system कहते हैं, ठीक है दोस्तों। तो हमने जो आज बात की है वो बात की है Thermodynamics system की। तो Thermodynamics system हमने बताया क्या होता है, ठीक है, क्या होता है, एक, अ, मैटर होता है, मैटर की क्वांटिटी को हम Thermodynamics system कहते हैं, उसको डिफाइन करते हैं। और Thermodynamics system के अलावा सराउंडिंग की बात की हमने, तो सराउंडिंग क्या है, यानी कि सिस्टम के चारों तरफ का जितना भी शेष एरिया है, यानी कि टोटल जो भी शेष बचा है उसे हम कहते हैं सराउंडिंग। सिस्टम और सराउंडिंग को जो सेपरेट रखता है वो बाउंड्री रखती है, ठीक है, बाउंड्री होती है। यहाँ पर हीट और मास दोनों वर्क करते हैं। अगर मास, अ, और हीट दोनों अगर ट्रांसफ़र हो रही हैं किसमें, सराउंडिंग में, यानी कि बाउंड्री को क्रॉस कर रहे हैं दोनों, तो उस प्रकार के सिस्टम को हम open system कहते हैं। जहाँ पर केवल हीट ट्रांसफ़र हो रही हो, मास ट्रांसफ़र नहीं हो रहा हो, फिक्स्ड हो, तो उसको हम closed system कहते हैं। और जहाँ पर दोनों के दोनों ट्रांसफ़र नहीं हो रहे हैं, दोनों के दोनों फिक्स्ड हैं, तो ऐसे सिस्टम को हम Isolatic system कहते हैं। तो दोस्तों ये थी बात Thermodynamics system की। हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे Thermodynamics system की प्रॉपर्टी की, कि प्रॉपर्टी क्या होती है, और फिर हम हीट और वर्क, थर्मोडायनेमिक में हीट और वर्क को दोनों को एक्सप्लेन करेंगे, बहुत अच्छे से डिटेल में, बहुत अंदर तक जाके उसको एक्सप्लेन करेंगे दोस्तों। इसलिए आप हमारे चैनल पर बने रहिएगा और हमारे चैनल को आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो अगर आपको पसंद आई तो इसको लाइक भी कर दें दोस्तों, ठीक है। तो मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.